जय माँ डाट काली भक्तों, आज का जो वीडियो आप टैगलाइन से समझ गए होंगे, सपने में मृत परिजनों को देखना शुभ होता है या अशुभ होता है। स्वप्न शास्त्र के माध्यम से कुछ ऐसे चौंकाने वाले तथ्य सामने आ सकते हैं जिसके माध्यम से आप समझ सकते हो कि पितृ आपको क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं। देखो, सनातन धर्म में जितना देवी देवताओं का महत्व बताया गया, उसी प्रकार से पितरों का भी महत्व बताया गया है। आपने देखा होगा पिंडदान करना, श्राद्ध में उनका तर्पण करना, या फिर जो भी गरुड़ पुराण के अनुसार जो भी विधि विधान है, अगर हम उनको पूर्णता से नहीं करते तो कहा जाता है सनातन धर्म में कि हमारे पितृ यानी कि जो इस दुनिया को छोड़कर जा चुके हैं, वो हमें किसी ना किसी रूप में कष्ट दे सकते हैं, परेशान कर सकते हैं, या कोई भी चीज़ अधूरी छोड़ी गई हो तो स्वप्न के माध्यम से वो आके आपको मांग सकते हैं या बार-बार दर्शन देके कुछ चीज़ें, अगर आपके पितृ आपसे प्रसन्न है तो कुछ चीज़ें स्वप्न के माध्यम से पितृ रूप में आपको दर्शन देके संकेत दे सकते हैं कि ये कार्य आपके लिए शुभ होने वाला है या कुछ आने वाले समय पे आपके लिए कुछ अशुभ होने वाला है। अब सबसे बड़ा सवाल ये बनता है कि भाई गुरुजी अ, मेरे पास कई सारे सवाल आते हैं पितरों के नाम से। गुरुजी आज मैंने सपने में अपने दादा-दादी को देखा, दादा को देखा, ऐसा करते देखा, हँसते हुए देखा, रोता हुए देखा, कुछ जिंदा लोग हैं वो मेरे सपने में आए, क्या कहना चाहते हैं, क्या बताना चाहते हैं, मैं बहुत कंफ्यूज हूँ, मैं डर गई हूँ या मेरे को डर लग रहा है, क्या होगा क्या नहीं होगा। कई लोग होते हैं जो इस चीज़ को दिमाग में बैठा लेते हैं और घबरा जाते हैं कि अब इसका सॉल्यूशन क्या। आपने देखा हो कुंडली में कई बार आपको बताया जाता है पितृदोष है। अब पितृदोष को पहचानने के जैसे कई लक्षण मैंने अपनी पुरानी वीडियोस में बताए, पितरों को लेकर मैंने कई पुरानी अपनी कुछ पिछली वीडियोस बनाई, आप जाएँगे देखेंगे तो कुछ बहुत अच्छी अच्छी जानकारी आपको पितरों के लिए मिलेगी। उसी प्रकार से अगर पितृदोष को जब हमने पहचानना होता है ना, तो हम कैसे पहचान सकते हैं? घर में कलेश हो जाएगा, घर में झगड़ा होगा, कोई व्यक्ति जॉब में लग के वो बिल्कुल जॉब में लग तो जाएगा पर जॉब उसकी छूट जाएगी या प्रोग्रेस नहीं कर पाएगा, वहीं का वहीं, चाहे कितना भी पैसा आ रहा हो, घर वैसे का वैसे ही है, गंदगी फैली है, दुर्गंध हो रही है, झगड़े बहुत हो रहे हैं, बच्चे नहीं हो रहे हैं, संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है, शादी में विलंब हो रहा है, या फिर कहीं ना कहीं वंश आगे नहीं बढ़ रहा है, पुत्रों का जन्म नहीं हो रहा है। बहुत सारी ऐसी चीजें बताई गई हैं शास्त्रों में जिसके माध्यम से आप पहचान सकते हो कि पितृदोष आपके घर में तो नहीं। अब पितृ जब आपके स्वप्न में आते हैं, चाहे वो जा चुके हैं इस दुनिया से, कई साल पहले जा चुके हैं, अभी ताजे-ताजे गए हैं, और वो आपके तुरंत सपने में आ जाते हैं। कभी वो वाइट ड्रेस में दिखते हैं, कभी वो अटपटी हरकतें करते दिखते हैं, कभी-कभी तो ऐसा होता है कि बहुत ऐसी चीजें आपके साथ स्वप्न में हो जाती है जो आपने कभी सोची भी नहीं होगी। जैसे गलत चित्रों के साथ उनका दिखना, गलत मतलब उनकी धारणा होना या फिर रोते हुए दिखना या बहुत ज़्यादा हँसते हुए दिखना या किसी को हाथ में लिए, किसी ज़िंदा व्यक्ति को हाथ में लिए उनको घूमते हुए देखना, बहुत तरीके की चीज़ें, कुछ चीज़ें मांगना आपके पितरों का, तो क्या संकेत है? ये समझ जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूँ। उससे पहले सभी भक्तों से निवेदन है, मेरा जो यूट्यूब चैनल है Officialdevibhagwatishakti के नाम से, सेम इसी नाम से जो नीचे नाम दिख रहा है, इंस्टाग्राम का प्रोफाइल है। अगर आपके जीवन में कोई भी संकट बाधा है ना, कोई भी किसी भी प्रकार की समस्या है, तंत्र है, काला जादू किया कराया है, कोई किसी प्रकार का जो वशीकरण की परेशानी है, लव मैरिज की प्रॉब्लम है, शादी ब्याह, कर्जा उधारी, रुका हुआ धन, फंसा हुआ पैसा, लीगल केस में फंस गए, जमीन जायदाद के केस में फंस गए, निवारण चाहिए, या फिर कुंडली बनवा के मेरे साथ अपनी कुंडली की प्रॉब्लम्स डिस्कस करनी है, कुछ चीज़ जानकारी चाहिए कुंडली के माध्यम से, कोई महादशा है, दोष है, उसका निवारण चाहिए, पितृदोष, मंगल दोष, राहु केतु दोष, वास्तु दोष, कालसा दोष में पूजा करके हवन करके उनका निवारण चाहिए आपको, किसी प्रकार की जानकारी चाहिए, आपने क्या करना है, इंस्टाग्राम के प्रोफाइल पे मुझे मैसेज करना है, अपॉइंटमेंट बुक कराना है। ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक कराने के लिए एक छोटी सी अमाउंट पे करनी पड़ती है। वो अमाउंट पे करने के बाद आपको एक समय दिया जाएगा, उस निर्धारित समय पे इंस्टा कॉल के माध्यम से आपसे बात करी जाएगी। आप एक बार संपर्क कीजिए, जो भी प्रॉब्लम होगी मेरी तरफ से पूर्णतः से कोशिश रहेगी हंड्रेड परसेंट आपको सॉल्यूशन दे दिया जाए। अब आ जाते हैं वीडियो पे। तो वीडियो जैसा मैंने बताया कि सपने में मृत जो परिजन है आपके, उनको देखना शुभ होता है या अशुभ होता है, और स्वप्न शास्त्र के माध्यम से कुछ ऐसे चौंकाने वाले तथ्य मैं आपको बताऊँगा जिसका आप ध्यान करके आप अपने लाइफ को ठीक कर सकते हो। अगर आपको ऐसे संकेत मिल रहे हैं तो आप उनको कैसे आ, सही कर सकते हो वो भी मैं आपको बताऊँगा। सबसे पहली बात, अगर मैं बात करूँ पितरों की, तो आशीर्वाद, यदि सपने में आपका मृत परिजन खुश और स्वस्थ दिखाई देता है तो ये आपके लिए एक शुभ संकेत माना जाता है। ये उनके आशीर्वाद का प्रतीक होता है। तो आपने कभी भी अगर अपने मृत परिजनों को या पितरों के रूप में जिनका पूजन करते हो उनको आपने बहुत खुश देखा है, बहुत ज़्यादा हंस रहे हैं, बहुत ज़्यादा खेल रहे हैं, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव चीज़ें कर रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि लाइफ में आपके कुछ अच्छी चीज़ें होने वाली है, अच्छे संकेत आपको मिल रहे हैं कि लाइफ में कुछ पॉजिटिविटी, कुछ पॉजिटिव तरीके से आपकी लाइफ में कुछ बदलाव आने वाले हैं जिनका आप इंतजार करें और हंड्रेड परसेंट आपको ये लाइफ में पॉजिटिविटी मिलेगी मिलेगी। अब अगली जो चीज़ है, अगर मैं शुभ संकेतों की बात कर रहा हूं तो दूसरा जो शुभ संकेत बताया जाता है, स्मरण दिलाना। इस एक तरीके का रिमाइंडर जिसे कह लीजिए कि कभी-कभी सपने में मृत परिजन आपको किसी महत्वपूर्ण बात को याद दिलाने के लिए बार-बार आते हैं। हो सकता है कोई अधूरा काम पूरा करने की ज़रूरत हो या कोई वादा पूरा करना हो। अब क्या होता है, जैसे अब परिजन है आपके, मृत हैं जो चले गए इस दुनिया से, शांत हो गए। अब क्या है कि हो सकता है उनकी कुछ इच्छाएं थी, कुछ काम थे, उनकी छोटी-छोटी चीज़ें थी जो छूटी हुई हैं, जो उन्होंने सोचा था कि एक वादा करके वो किसी के साथ गए और वो अच्छे मित्र थे, वो किसी के साथ धोखा नहीं करना चाहते, किसी का पैसा नहीं खाना चाहते, तो क्या करेंगे वो बार-बार, बार-बार अपने ही घर के सदस्यों में या अपने जिनको जिनसे उनका बहुत ज़्यादा लगाव है ना, उनके सपने में आके उनको कुछ ऐसी चीज़ें बताएँगे जो आप सोचोगे यार ये कहीं सच में तो नहीं हो सकता। जैसे हो सकता है ना कि आपको बता दें कि जहाँ मैं सोता था या जब मैं सोती थी वहाँ तकिए के नीचे कोई कागज़ पड़ा है, कोई किताब पड़ी है, वहाँ पर पैसा है, ये है, चाबी है, वो है। तो इस तरीके के संकेत आपको मिलेंगे और जब ये संकेत मिलते हैं, ये शुभ संकेत होते हैं। कहीं ना कहीं या तो वो आपका प्रॉफिट करा रहे हैं या किसी से वादा करके गए थे उसको वो वापस वो चीज़ करना चाहते हैं। अब सफलता के संकेत की बात करूँ, यानी कि सक्सेस आपकी लाइफ में कैसे आपको पितर बताते हैं, तो मैं आपको बता दूँ, यदि आप किसी लक्ष्य को पाने का प्रयास कर रहे हो और सपने में आपको मृत परिजन का मार्गदर्शन या प्रोत्साहन मिलता है, तो ये सफलता का संकेत होता है कि तू इस ट्रायल को मत छोड़ना, या तू अगर कोई गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, कोई भी बच्चा परिवार में, और आपका जो पितृ है वो आता है और आपको प्रोत्साहित करता है, मोटिवेट करता है, या आपको बताता है कि तू ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे करके आगे बढ़ सकते हो, इस चाहे वो कुछ भी हो, एग्जाम हो, पढ़ाई लिखाई हो, फैक्ट्री हो, आपका काम कैसे बढ़ सकता है, कैसे करोड़पति बन सकते हो, सब कुछ। अगर कुछ भी इंडिकेशंस आपको ऐसे मिल रही हैं तो उनको अवॉइड ना करें, नेग्लेक्ट ना करें। कहीं ना कहीं ये पॉजिटिव संकेत है आपकी लाइफ को पॉजिटिव बनाने के लिए। वहीं अगर मैं अशुभ संकेतों की बात करूं, जैसे चेतावनी के रूप में यदि सपने में आपका मृत परिजन दुखी या गुस्से में दिखाई दे तो ये आपके लिए चेतावनी का संकेत हो सकता है और हो सकता है आप किसी गलत रास्ते पर चल रहे हो या कोई गलती आप करने वाले हो, तो उसके लिए आपको एक चेतावनी दी जा रही है दुखी होके या या गुस्से में दिखते हुए। अब पूर्वजों को शांति की जरूरत कब है? आप देखेंगे यदि आप बार-बार सपने में अपने मृत परिजनों को देखते हैं और ये इस बात का संकेत हो सकता है कि उन्हें शांति की जरूरत है। आप उनके नाम पर दान कर सकते हैं या उनका पिंडदान या श्राद्ध आप कर सकते हो, तर्पण उनका करवा सकते हो अमावस पे। तो कहीं भी उनका पूजा अनुष्ठान हो सके तो पितरों के रूप में ज़रूर कीजिए, ताकि उनकी आत्मा को शांति मिले और उस आत्मा की शांति के लिए वो बार-बार बार-बार आपको दर्शन दे सकते हैं। परेशानी का संकेत है, यदि सपने में आपका मृत परिजन आपको कोई चीज मांग रहा है या उनसे डरते हैं तो ये आपके लिए एक परेशानी का संकेत हो सकता है। आपने तुरंत एक्टिव हो जाना है, ध्यान रखना है, कहीं ना कहीं आपके लिए इंडिकेट कर रहे हैं कि आपको परेशानी आने वाली है। ठीक है, अब ध्यान देने वाली जो बातें हैं या ध्यान देने योग्य बातें जो है वो आपने ज़रूर कंसिडर करनी है। जैसे सबसे पहली चीज़, स्वप्न शास्त्र के सभी सपनों का अर्थ सभी लोगों पर लागू नहीं होता है। ठीक है, इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है, इस चीज़ में बेवकूफ़ नहीं बनना है।
सपने का अर्थ व्यक्ति के वर्तमान जीवन की परिस्थितियों और सपने में देखे गए दृश्यों के आधार पर भी निर्भर करता है। किसी भी सपने को लेकर अगर आपको परेशानी हो रही है या मन में कुछ आशंका हो रही है तो आप किसी शास्त्र या जो ज्ञानी व्यक्ति हो, जैसे ज्योतिषी हो गए, धार्मिक गुरु हो गए, उनसे आप सलाह लीजिए। बेफिजूल में आप परेशान मत होइए, टेंशन मत लीजिए, अपनी एंजाइटी मत बढ़ाइए। कुछ जो कुल मिलाकर अगर मैं बात करूं तो स्वप्न शास्त्र सपनों के अर्थ को समझने का एक मार्गदर्शक कह सकते हो आप, ठीक है। अब ये जरूरी नहीं है कि हर सपने का कोई खास अर्थ हो, लेकिन अगर आप बार-बार सपने में मृत परिजनों को देखते हैं तो उनकी याद में कुछ करना या अपने जीवन में सकारात्मक बदलाव लाने के बारे में विचार जरूर कीजिए, ताकि वो नेगेटिविटी, ताकि वो जो नेगेटिव एनर्जी है जो आपको बाद में डिस्टर्ब कर सकती है, परेशान कर सकती है, उसका सुधार आप ज़रूर कीजिए। ऐसी और वीडियोस अगर मेरी चाहिए, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर करना ना भूलें और कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें। दरबार से बने रहें। सभी भक्तों को जय माता दी, जय माँ डाट काली।